ICC T20 World Cup 2021 शुरू होने में कुछ महीने का ही समय बचा है। ऐसे में हर भारतीय फैंस इसी उधेड़बुन में लगा हुआ है कि प्लेइंग इलेवन में आखिर किस किस प्लेयर्स को मिलेगी जगह। आज हम बात करेंगे भारत के टॉप चार युवा बल्लेबाजों की, जिन्हें ICC T20 World Cup 2021 के लिए टीम इंडिया में मौका मिला तो अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर बिल्कुल युवराज सिंह के अंदाज में ये बल्लेबाज भारतीय टीम को वर्ल्ड कप में चैंपियन बना सकते। इस लिस्ट में पहले नंबर पर आते हैं आईपीएल में मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलने वाले युवा बल्लेबाज ईशान किशन। जी हां, आपको बता दें, ईशान किशन बाएं हाथ के एक आक्रामक बल्लेबाज हैं। बिल्कुल युवराज सिंह के अंदाज में ताबड़तोड़ चौके और छक्के लगाने की क्षमता रखने वाले Ishan Kishan ICC T twenty world cup 2021 में टीम इंडिया के लिए मैच विजेता बल्लेबाज साबित हो सकते हैं। बात जब टी ट्वेंटी क्रिकेट की हो तो ईशान किशन बेहद ही आक्रामक बल्लेबाजी करते हैं। जानकारों की माने तो ईशान किशन टी ट्वेंटी क्रिकेट में मात्र 20 से 25 गेंद में शतक लगाने की क्षमता रखते हैं। खैर, अब देखना दिलचस्प होगा ईशान किशन जैसे धुरंधर बल्लेबाज को ICC T20 World Cup 2021 के लिए टीम इंडिया में मौका मिलेगा या फिर नहीं। दोस्तों, ईशान किशन के बारे में आपकी क्या राय है? क्या ईशान किशन को ICC T20 World Cup 2021 के लिए टीम इंडिया में देखना चाहते हैं? अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करके हमें जरूर बताएं। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर आते हैं राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेलने वाले युवा विकेट कीपर बल्लेबाज संजू सैमसन। आपको बता दें कि बेशक पिछले कुछ सीजन के दौरान राजस्थान रॉयल्स की टीम आईपीएल के फाइनल तक पहुंचने में नाकाम रही है, लेकिन संजू सैमसन के प्रदर्शन पर नजर डालें तो लगभग हर सीजन में सैमसन ने दमदार प्रदर्शन किया है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो ICC T20 World Cup 2021 के दौरान टीम इंडिया में संजू सैमसन का चयन हुआ तो मध्य क्रम में तेज तर्रार बल्लेबाजी कर सकते हैं। हालांकि अभी तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में संजू सैमसन का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है। हाल ही में श्रीलंका दौरे पर गए संजू सैमसन अपने खराब फॉर्म से जूझते नजर आए। खैर, इसमें कोई शक नहीं कि संजू सैमसन एक बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, जो अपनी आक्रामक बल्लेबाजी के साथ-साथ तेज तर्रार विकेट कीपिंग के दम पर भी टीम इंडिया को जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। अब देखना होगा टीम इंडिया के चयनकर्ता संजू सैमसन को ICC T20 World Cup 2021 के लिए भारतीय टीम में शामिल करते हैं या फिर नहीं। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आते हैं दिग्गज विकेट कीपर बल्लेबाज लोकेश राहुल। आपको बता दें कि मौजूदा इंग्लैंड दौरे पर लोकेश राहुल टेस्ट मैच खेल रहे हैं। बात चाहे टेस्ट मैच की हो या वनडे या फिर टी ट्वेंटी क्रिकेट, लगभग सभी फॉर्मेट में लोकेश राहुल अपनी तूफानी बल्लेबाजी का लोहा मनवा चुके हैं। वर्ल्ड कप 2019 में भी लोकेश राहुल का चयन टीम इंडिया में हुआ था। हालाँकि इंग्लैंड में खेले गए वर्ल्ड कप 2019 के दौरान लोकेश राहुल का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा, लेकिन माना जा रहा है कि ICC T20 World Cup 2021 में लोकेश राहुल के तूफानी बल्लेबाजी का दबदबा रहेगा। आपको बता दें कि लोकेश राहुल टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली के सबसे पसंदीदा खिलाड़ियों में से एक हैं। ऐसे में ICC T20 World Cup 2021 के लिए टीम इंडिया में लोकेश राहुल का चयन लगभग तय माना जा रहा है। दोस्तों, लोकेश राहुल को लेकर आपकी क्या राय है? ICC T20 World Cup 2021 के लिए टीम इंडिया में लोकेश राहुल को देखना चाहते हैं या फिर नहीं? कमेंट्स करके अपनी राय हमें जरूर बताएँ। इस लिस्ट में चौथे और आखिरी नंबर पर आते हैं युवा विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत। जी हां, आपको बता दें कि ऋषभ पंत मौजूदा क्रिकेट जगत में भारत ही नहीं बल्कि विश्व के सबसे बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। ऋषभ पंत की तूफानी बल्लेबाजी देखकर उन्हें टीम इंडिया का दूसरा महेंद्र सिंह धोनी भी कहा जा रहा है। हालाँकि देखा जाए तो महेंद्र सिंह धोनी जैसे विश्व चैंपियन विकेटकीपर बल्लेबाज के साथ ऋषभ पंत जैसे युवा बल्लेबाज की तुलना करना जल्दबाजी होगी, क्योंकि महेंद्र सिंह धोनी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपने आप को साबित कर चुके हैं, जबकि ऋषभ पंत अभी अपने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर की शुरुआत कर रहे हैं। आपको बता दें, महेंद्र सिंह धोनी भारत के इकलौते ऐसे कप्तान हैं जो बतौर कप्तान 50 ओवर के वर्ल्ड कप के साथ-साथ T20 World Cup और चैंपियंस ट्रॉफी में टीम इंडिया को जीत दिला चुके हैं। इसके अलावा आईपीएल में बतौर कप्तान चेन्नई सुपर किंग्स की टीम को तीन बार चैंपियन बना चुके हैं।
जानकारों की माने तो बेशक महेंद्र सिंह धोनी जैसे महान कप्तान से ऋषभ पंत जैसे युवा बल्लेबाज की तुलना हो रही है, लेकिन धोनी जैसा महान कप्तान शायद ही टीम इंडिया को दोबारा मिले। हालाँकि महेंद्र सिंह धोनी के नक्शे कदम पर चलते हुए ऋषभ पंत भी आईपीएल में दिल्ली कैपिटल्स की टीम के कप्तान बन चुके हैं। ऋषभ पंत के कुछ फैंस यह दावा कर रहे हैं कि अब धोनी की तरह पंत भी दिल्ली कैपिटल्स की टीम को आईपीएल में तीन बार चैंपियन बना सकते हैं। खैर, अब देखना दिलचस्प होगा। ICC T20World Cup के लिए टीम इंडिया में ऋषभ पंत का चयन होगा या फिर नहीं। दोस्तों, ऋषभ पंत के बारे में आपकी क्या राय है? ICC T20World Cup 2021 के लिए टीम इंडिया में ऋषभ पंत को देखना चाहते हैं या फिर नहीं? कमेंट्स करके अपनी राय हमें ज़रूर बताएँ। दोस्तों, टीम इंडिया के इन चारों दिग्गज बल्लेबाजों को लेकर आपकी राय क्या है? ICC T20World Cup 2021 के दौरान इन चारों दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाजों को भारतीय टीम की प्लेइंग 11 में देखना चाहते हैं या फिर नहीं? कमेंट्स करके अपनी राय हमें ज़रूर बताएँ।